हेलो फ्रेंड्स, वेलकम है आपका हमारे YouTube channel knowledge with AALOK SINGH RAJPOOT में। फाइनली डीओपीटी ने बड़ा ऑर्डर निकाला है कि अब 31 मार्च तक सभी सरकारी ऑफिस बंद होंगे। इससे पहले 19 और 20 मार्च को डीओपीटी की तरफ से नोटिफिकेशन निकाला गया था कि आपको जो 50-50% करके रोस्टर बना करके जो है एम्प्लॉयज़ को एक वीक के लिए, अगले वीक के लिए जो है उनको अब ऑफिस आना है। लेकिन अब सरकार ने फाइनली डीओपीटी ने ऑर्डर निकाल लिया है। 22 मार्च 2020 को संडे के दिन भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन निकालना पड़ा डीओपीटी को। पूरा नोटिफिकेशन आपको दिखाया, पूरी इन्फॉर्मेशन दी जाएगी, बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में लास्ट तक। और अगर चैनल पहली बार आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, सब्सक्राइब के इस रेड बटन को प्रेस करके, साथ ही साथ हमारे वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए आप इस घंटे के निशान को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को सिलेक्ट कर लीजिए, तभी आपके पास हमारी वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आ पाएगी और आप हमारी वीडियोस को वॉच कर पाएंगे। चलिए देख सकते हैं आप डीओपीटी की तरफ से ऑफिस मेमोरेंडम जारी किया गया बाईस मार्च दो हज़ार बीस को। मैं इस डीओपीटी की तरफ से आप देख सकते हैं। चलिए मैं पहले बता देता हूँ उन्नीस और बीस को डीओपीटी की तरफ से क्या जारी किया गया था नोटिफिकेशन, देन हम इस नोटिफिकेशन को देखेंगे। पहले उन्नीस और बीस को नोटिफिकेशन जारी किया गया था कि आप जो है एच ओ, आपके जो हेड ऑफ डिपार्टमेंट है उनकी तरफ से ये आप इंश्योर कीजिए कि आप आठ आठ दिन करके एक रोस्टर बनाएंगे, जिस, जिस रोस्टर में आप अगर आना चाहते हैं मंडे से फ्राइडे और नेक्स्ट मंडे टू फ्राइडे, उसमें से आप आठ दिन अभी आइए, आठ दिन आप फिफ्टी परसेंट एम्प्लॉइज़ को नेक्स्ट वीक में आने के लिए बोलिए। तो अब उसको गवर्नमेंट ने चेंज करते हुए कोविड जो है अब या कोरोना वायरस के चलते जो है उसके स्प्रेड यानी उसके खतरे को देखते हुए या उसके बचाव को देखते हुए गवर्नमेंट ने फाइनली सब चीज़ों को कैंसिल कर दिया, उस नोटिफिकेशन को कैंसिल कर दिया। आप देख सकते हैं नए नोटिफिकेशन में क्या है पूरा बताया जाए आपको। Preventive measures to contain the spread of COVID nineteen, head of department में draw up a roster of staff, all officers and employees including consultants, contract and outsource employees who are required to are render essential service within each department. यानी कि अब जो किसी भी डिपार्टमेंट में या किसी भी मिनिस्ट्री में जो उस ऑफिस को चलाने के लिए सिर्फ असेंशियल सर्विसेज को जो प्रोवाइड कराते हैं, सिर्फ वही एम्प्लॉयज़ अब ऑफिस में आएंगे। आप देख सकते हैं इसमें बिल्कुल क्लियर लिखा हुआ है render essential services within each department, यानी उस ईच डिपार्टमेंट में जो आपको रेंडर यानी होता है आप सुविधाएं प्रदान करना, प्रदान करना, असेंशियल सर्विसेज जो प्रोवाइड कराएंगे वही आएंगे। आगे देख सकते हैं they alone may be asked to attend the office from twenty-third March until thirty-first March twenty twenty. In other words, the office should function with skeletal staff. Officials who are working from home should be available on telephone and electronic means of communication at all times. They should attend office if called for in case of any accidents of work. यानी कि जो ऑफिस बाकी होंगे वो अपने टेलीफोन और बाकी इलेक्ट्रॉनिक मीडियम से अपना ऑफिस का काम करते रहेंगे। और ये आप देख सकते हैं आगे कि सिमिलर जो भी इससे अटैच्ड या सबऑर्डिनेट ऑफिस या ऑटोनोमस स्टेटरी बॉडीज है वो उसका फाइनल इसका जो है पालन करेगी। इसके अलावा आप देख सकते हैं कि ये सारे इंस्ट्रक्शंस लेकिन उन सभी एम्प्लॉयज़ के लिए नहीं है जो पब्लिक डीलिंग में या असेंशियल या इमरजेंसी सर्विसेज प्रोवाइड कराते हैं जो है पब्लिक को। आप देख सकते हैं इसमें this instruction shall not be apply to the officers and employees engaged in essential या emergency services and those directly engaged in taking measures to control spread of COVID nineteen. यानी जो इस कंट्रोल कोविड नाइन्टीन के कंट्रोल को करने के लिए या उसको बचाने के लिए, उससे बचने के लिए जो इमरजेंसी सर्विस और जो असेंशियल सर्विस है उनको छोड़ के जो एम्प्लॉयज़ हैं बाकी सबको जो है आप जो है मिनिमम जो है उस डिपार्टमेंट को ओपन करने के लिए या चलाने के लिए जो एम्प्लॉयज़ है सिर्फ वही आएंगे। ये इकतीस मार्च तक डीओपीटी की तरफ से ऑफिस मेमोरेंडम जारी किया गया है। तो अगर आपको अभी भी कोई डाउट है तो कमेंट करके जरूर पूछेगा। बहुत इंपॉर्टेंट ये वीडियो, तो इसका शेयर जरूर सभी के साथ कर दीजिएगा। ऐसी न्यूज़ और अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.